जय हिंद प्यारे दोस्तों, Bihar Vidhan Parishad sachivalaya पटना आवश्यक सूचना विज्ञापन संख्या जीरो तीन दो हजार तेईस के लेकर और विज्ञापन संख्या जीरो दो दो हजार चौबीस और तथा विज्ञापन संख्या जीरो तीन दो हजार चौबीस से संबंधित एक नोटिस को जारी किया गया है। जैसे कि आप सब यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जीरो तीन दो हजार तेईस से लेकर और जीरो तीन दो हजार चौबीस वाला भी जो फॉर्म आया था वो सबसे संबंधित है। आप लोग ये नहीं समझिए कि जीरो तीन तेईस वाला ही देखेगा या चौबीस वाला। चलिए तो नोटिस को हम स्क्रीन पर यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे। चलिए थोड़ा सा जूमिंग कर देते हैं, आप लोग को पूरा दिखाते हैं कि किससे संबंधित है। और नोटिस डेट यहाँ पर हम आप लोग को सबसे पहले दिखा देते हैं कि आप लोग बोलिए कि फेक तो कहीं नहीं दिखा रहे हैं, हम कोई भी फेक वीडियो नहीं डालते, आप सब जानते ही होंगे। यहाँ पर देख लीजिए तेरह सितंबर 2024 यहाँ पर जो है स्पष्ट रूप से आप देख पा रहे होंगे तेरह सितंबर तेरह नौ दो हजार चौबीस को जो है इस चीज को जारी किया गया है। और एग्जाम में लेट क्यों हो रहा था, सबसे बड़ी बात जानिए कि एग्जाम में सब लोग सोच रहे थे कि भैया एग्जाम में लेट क्यों हो रहा है, बार बार इसका एग्जाम नोटिस को जारी कर दिया जाता था, फिर कैंसिल कर दिया जाता था, क्यों होता था, उससे संबंधित भी नोटिस को जारी कर दिया गया है। तो हम लोग इस पर आते हैं, पहले सब बात को समझ लेते हैं कि विज्ञापन संख्या जीरो तीन दो हजार तेईस और जीरो दो दो हजार चौबीस और जीरो तीन दो हजार चौबीस से संबंधित क्या नोटिस को जारी किया गया है। तो चलिए सब कुछ यहां पर देख लेते हैं। सबसे परी, सबसे पहले इस बात को आप लोग जान जाइए प्यारे दोस्तों कि एग्जाम में लेट क्यों हो रहा था, एग्जाम में लेट होने का आखिर कारण क्या था। सब लोग यही सोच रहे थे कि एग्जाम भैया अब होगा, कल होगा, परसों होगा, कब होगा। एग्जाम डेट को जारी कर दिया जाता था और फिर क्या होता था, कैंसिल कर दिया जाता था। तो इसका मेन रीजन जो है से पहले क्या था कि एग्जाम सेंटर का सेलेक्ट नहीं किया गया था, ठीक है। जैसे कि जो एग्जाम एजेंसी लेती है ना, कंपनी लेती है ना, तो वो एजेंसी जो है ये लोग कंफर्म नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि होता है क्या कि पेपर कोई कंपनी लीक करवा देती है, किसी तरह कोई बात होता है। चलिए सब बात बात पे आएंगे, पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर देख रहे हैं होंगे 2017 के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में जो है जैसे कि बतलाया जा रहा है, बतलाया जा रहा है यहाँ पर बिहार स्टेट में जो भी है सो मान्यता उच्च न्यायालय ने अभी आप लोग देखे होंगे कि अभी क्या किया गया है। हम डिटेल पे आपको इतना सारा पढ़ के क्या बतलाएंगे, हम सिंपल सी बात पर आते हैं, कम टाइम लेते हुए आप लोग को बता देते हैं कि यहां पर बिहार में ही नहीं, पूरा स्टेट में, पूरा स्टेट बिहार अपना है ना, तो पूरा बिहार में ही नहीं समझ आइए कि पूरा अपना जो है पूरा भारत में, पूरा अपना इंडिया में इस चीज को अब लागू कर दिया गया है। और क्या लागू किया गया है यहाँ पर कि दिनांक बारह आठ दो हजार चौबीस द्वारा जो है से प्रकाशित बिहार बजट में ताती ततमा जाति को अत्यंत पिछड़ा वर्ग की सूची सूची में, मतलब कि ईबीसी, बात को समझिए, ताती ततमा जाति को अत्यंत पिछड़ा वर्ग की सूची अनुसूची वन के क्रमांक, ठीक है, तैंतीस पर इसको जो है इनको किया गया है। माने कि पहले ये लोग क्या आते थे, पहले एससी में आते थे सब की, मतलब कि ताती ततमा जो जाति थे ना वो पहले एससी में आते थे, ठीक है, लेकिन अब इनको क्या कर दिया, पहले अनुसूचित जनजाति में आते थे, अब इनको जो है अत्यंत पिछड़ा वर्ग में कर दिया गया है, ठीक है। तो यहां पर आप स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे कि एससी को जो है अब ईबीसी में कर दिया गया है। सबको नहीं करना है, सबको नहीं करना है, जो ताती ततमा जाति से बिलोंग करते हैं, जो आते हैं, उनको ही करना पड़ेगा। बात को आप लोग समझ पा रहे होंगे। यहां पर देख रहे हैं जीरो तीन दो हजार तेईस के लिए, जीरो दो दो हजार चौबीस के लिए और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, आशुलिपि के लिए जीरो तीन दो हजार चौबीस रात्रि प्रहारी के लिए जो सब फॉर्म अप्लाई किए थे या सफाई कर्मचारी के लिए फॉर्म अप्लाई किए थे, ठीक है, रिक्त पदों के लिए सीधी भर्ती हेतु सब लोग फॉर्म अप्लाई किए थे, तो सबको जो है जो, जो भी लोग ताती ततमा जाति से संबंधित आते हैं उनको समझ जाइए भैया, आप पहले वो एससी में थे, फॉर्म अप्लाई किए होंगे तो क्या कैसे अप्लाई किए होंगे, एससी सेलेक्ट करके किए होंगे, लेकिन अब उनको एससी से हटा दिया गया है, अब उनको ईबीसी में डाल दिया गया है, यानी बीसी वन होता है, ठीक है, तो इसमें जो है उनको डाल दिया गया है। तो आप सबको क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले इसको फॉर्म को फिर से रीओपन होगा, रीओपन होगा फॉर्म, उसको बाद आपको कैटेगरी जो होता है ना वहां पर वो आपको चेंज करना पड़ेगा, कैटेगरी को आपको चेंज करना पड़ेगा। ताती ततमा जाति से संबंधित जितना लोग है सबको कैटेगरी को चेंज कर, करना पड़ेगा। पहले वो एससी में आते थे लेकिन अब उनको ईबीसी में डाल दिया गया है, तो उनको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ कैटेगरी ही चेंज नहीं करना पड़ेगा, वो इस बात को भी जान जाइए। सिर्फ आप सोचिएगा कैटेगरी चेंज कर लेंगे हो जाएगा, नहीं, आपको अब पहले की जाति जो आप लगाते थे वो एससी कैटेगरी का जाति लगाते होंगे, लेकिन अभी आपको क्या करना पड़ेगा कि अनुसूचित जाति पहले टू के कोटि में जो आधार में आते थे, तो अब उनको क्या करना होगा कि अब अत्यंत पिछड़ा वर्ग जाति बनाना पड़ेगा। जाति प्रमाण पत्र ईबीसी सर्टिफिकेट बनता है वो आपको बनाकर इसमें लगाना पड़ेगा। ईबीसी सर्टिफिकेट होता है जो उसमें बोला जाता है कि जैसे जो कोई क्रिमिनल आते हैं, कोई नॉन क्रिमिनल आते हैं, तो अब आप ईबीसी में आप लोग आ गए है ना, तो ईबीसी सर्टिफिकेट आप लोग को बनाकर यहाँ पर ईबीसी सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना पड़ेगा। जान जाइए, पहले तो आपको बनाना पड़ेगा जाति आय और निवास आपको बनाना पड़ेगा, जाति आय निवास बनाने के बाद ही करना पड़ेगा आपको, समझ गए। और देखिए इसका डेट यहां पर शो कर रहा है अठारह नौ दो हजार चौबीस से लेकर सत्ताईस नौ दो हजार चौबीस तक जो है आप जाति अत्यंत पिछड़ा वर्ग का कोटि के जो ताती तत्मा जाति से आते हैं उनको बनाकर अपलोड कर लेना है। अठारह नौ दो हजार, अठारह नौ दो हजार चौबीस से लेकर सत्ताईस नौ दो हजार चौबीस तक। इस चीज को ध्यानपूर्वक समझ, समझ जाइए आप लोग। आज जो है से चौदह तारीख है, ठीक है, तो आप इतना समझ जाइए अठारह से चालू हो जाएगा। चार दिन में आप लोग आज ही अगर आप नोटिस को देख पा रहे होंगे तो जल्दी से जल्दी आप लोग अप्लाई कर लीजिए, बनवा लीजिए। आप लोग जाति निवास आय सर्टिफिकेट को बनवाइए, ईबीसी सर्टिफिकेट बनवाइए और सर्टिफिकेट नंबर आपको डालना पड़ेगा। और हो सकता है बाय द वे हो सकता है कि आपको वहां पर अपलोड करने के लिए भी बोल दिया जाए कि सर्टिफिकेट को आपको कहीं अपलोड भी करना पड़ेगा, तो सर्टिफिकेट आपको अपलोड भी करना पड़ेगा। तो यही जानकारी था वीडियो। और एग्जाम, एग्जाम मेरे प्यारे दोस्तों इतना समझ जाइए कि एग्जाम भी जो है जल्दी ले ही लिया जाएगा। पहले इस चीज को आप लोग समझ जाइए कि क्रिमिनल रहित प्रमाण पत्र जो होता है ना उसको अपलोड नहीं किया जा सकता है। वैसे उम्मीदवारों को जो है आरक्षण का दावा मान्यता नहीं होगा। अगर अपलोड करना ही पड़ेगा, यहां पर स्पष्ट रूप से बोल दिया, अगर जो व्यक्ति लोग नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट बनता है, एससी में जो होंगे वो नॉन क्रिमिनल नहीं पहले बनता था, ई बनता था ईबीसी में बनता था। तो स्पष्ट रूप से आप लोग यहां पर समझ पा रहे होंगे। अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट जरूर कर दीजिए। चलिए आ जाते हैं एग्जाम की, भैया इसका एग्जाम कब तक ले लिया जाएगा। तो एग्जाम जो है से पहले तो ये 27 तक अपलोड ही होगा, तो इतना बात समझ जाइए कि सितंबर में इसका एग्जाम नहीं होगा। लेकिन जैसे ही एग्जाम अब बहुत जल्द ले लिया जाएगा, 15 अक्टूबर तक इसका एग्जाम लेने की संभावना है। लगभग अक्टूबर में एग्जाम ले ही लिया जाएगा, जहां तक लग रहा है 15 अक्टूबर के बाद ही होगा, लेकिन एग्जाम ले लिया जाएगा। 15 अक्टूबर तक लगभग एग्जाम हो जाएगा। आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, तैयारी करते रहिए। अक्टूबर में एग्जाम इसका हर हाल में ही होगा। ये यही सब के कारण जो है अभी एग्जाम इसका नहीं हो पा रहा था। एक तो जो है से एग्जाम कंडक्ट जो करवाएंगे वो कंपनी लोग सेलेक्ट नहीं कर पा रहे थे, और अब कंपनी को सेलेक्ट कर लिया गया है। और इसमें और सारा पोस्ट वैकेंसी भी आने वाला है, इस बात को भी जान जाइए, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा है प्यारे दोस्तों, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और आप लोग जल्दी से जल्दी जो है से ईबीसी बनाकर, जाति निवास बनाकर इसको आप अपलोड कर लीजिए। बिहार विधान परिषद का यह नोटिस था, आप लोग देख लिए हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। और हाँ प्यारे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हर एक जानकारी आपको एग्जामिनेशन का मिले तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि जिस तरह ही वीडियो बनाए आप तक वो नोटिस पहुंच पाए। एग्जाम डेट जैसे ही जारी किया, किया जाएगा सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से हम आपको जानकारी देंगे। जय हिंद प्यारे दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराते रहिए।